गुड़ू ए गुड़ू यहावाद है बाबुजी यह लड़का भी ना पता नहीं क्या दिन भर मुबाइल में कुचूर पुचूर करता रहता ठोड़ास एक आखर बुलाने में कभी भी नहीं आता पुजी बताईये क्या काम है उका है ना बिटवा दिन भर घेत में काम करते करते गोड़ हाथ कर यहाव बदन में पूरे दर्द है बिटवा तनी गोड़ दाब दो बस बिटवा तनी गोड़ दाब दो लेट जा रहे है ठीक है बाबुजी ले आये पार है पाका जाईशन निकलाइ अवा गोड़ू तनी आउर दाबाबाबा दो बूजी बताईये क्या काम है बिटवा थोड़ा यही पैरवा दमादो भहुत दर्द कर रहा है आज ठीक है बाबो जी ले आए पैर बाबो जी आप बुरा नमाने ते एक बात कहूं हाँ हाँ बोलो बिटवा क्या कहना चाहते हो बोलो बुजी उका है न हम मुंबई जाना चाहते हैं किसलिए जाना चाहते हो मुंबई हम एक्टर बनना चाहते हैं बाबो जी कौनो डिगरी है क्या यह एक्टर नहीं बाबो जी एक्टर कोई डिगरी नहीं होती जो फिल्म बनाते हैं उनको एक्テर कहते हैं मतलब तुम नचनिया बनना चाहते हो नहीं बाबू जी नचनिया नहीं कहते हैं उनको अरे नहीं क्या अरे हमारी तो किसमत ही खराब थी जो तुम जैसा आवलाद हमारे घर पैता हुआ अरे पढ़ो लिखो नोकरी करो नाम रोसन करो अपना भी हमारा भी अपने गाउं का अपने परिवार का नहीं वही तो कहावत हो गई जन्म का गड़ुआ कर्म काहीन जिका दयू नचन्या कीन ए गुट्टू ए उठो बिटवा की सोते रहों के जाना नहीं है क्या तुमें आप कहा जाने की बात कर रहे हैं बाबुजी मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है अरे फिक्टर बनने ये फिक्टर क्या आप कह रहे हैं बाबुजी एक्टर बनने मुंबई नहीं जाओगे क्या सच में बाबुजी कहीं मैं सपना तो नहीं देख रहा हूं मैंने कल रात में बहुत सोचा कि आखिर हमारा बेटा उसकी भी तो कोई तमन्ना होगी जो बनना चाहता है इसलिए बेटा ये लो टिकट और अपना ध्यान रखना और फ्यक्टर बन के आना हमारे यहाँ फल अक्टर बन के आना बेटा यहाँ पे ठीक है बाबु जी मैं अपने भविश्ट में काम्याब होके मैं इस तरह बुनूंगा अपने तकदीर के धागे कि मैं इस तरह बुनूंगा अपने तकदीर के धागे अच्छे अच्छे को जुखना पड़ेगा मेरे आगे